नमस्कार दोस्तो एसके एलेक्टिक में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम आपके लिए आउजा का एक पावर एंप्लिफायर लेकर आया है जो कि UBA सीरीज के सबसे तगड़ा एंप्लिफायर है जिसका मांडल नंबर UBA 13 सब है तो दोस्तो आप मारे इस वीडियो को पूरा करते हैं तो दोस्तो जैसा कि आप देख पारा वीडियो में यह रहा हमारा एंप्लिफायर जिसका मांडल नंबर UBA 13 सब्सक्राइब आईए आप इसको ओपन करके दिखाते हैं आपको दोस्तो इसमें डबल कार्टून का डबबा लगा हुआ है डबल पाइकेट में आता है यह एक उपर की साइड था और यह था अंदर की साइड दोस्तो इसमें बहुत जबर जयास फोम लगा हुआ है जो अंप्लिफायर को सेप्टी के लिए होता है यह देखिए थोड़ा स्टूर चुगा है हमने एक बार इसको ओपन किया था इसको ओपन करते समय हमारे से ही है इसमें चार और दी धिया गया हैством दो सोरो फिक यह तो तीसे मिवेड़े के बडबर ऐब इप्योज दीए हैं दोस्तों चार दी दिया गया है दोस्तों अब amplifier के बाहर की सायड निकालते हैं और उसके बाद हम आपको दिखाते हैं इसमें क्या क्या फीचर दीया गया है तो जПрiddetti देख पा रहां है वीडियों में हमने amplifier को बाहर निकाल लिया है दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें आफ़िया का लोगों लगा हुआ ह्या हैं WH मैन इसका ठेस्ट कार्ड है जो की company जो एंप्लिफार टेस्ट करते हैं तो यह लगा देते हैं card यह इसका power on आप सीच हो गया यह preset बटम हो गया दोस्तों यह रहा है इसका power on दोस्तों यह रहा है इसका ubs 300 model power amplifier ubs 300 power amplifier हो गया और एक fan आगे की side लगा हुआ है जिसको आप देख पा रहे हैं दोस्तों यह रहा इसका main master volume और इसके बगल में base हो गया और यह माइक का हो गया दोस्तों यह हेवी duty का amplifier है और दोस्तों यह आउजा का original logo है और देखिए दोस्तों इसमें जो जाड़े-जाड़े handle दिये गए है इस amplifier को उठाने के लिए क्योंकि इस amplifier का weight काफी ज्यादा है तो दोस्तों जिसका देख पाने है यह देखिए transformer जिलक रहा है इसका आउजा का बहुत बड़े-बड़े इसमें दो transformer लगे हुए हैं दोस्तों आईए अब पीछेक साइट देख लेते हैं क्या कैसे दिया गया है जैसा कि आप देख पारे हैं दोस्तों इसमें दो फ्यूज दिया गया है यह 30 ampere का है दोस्तों फ्यूज और नीचे दिया गया है common, two ohm, four oh atom और atom दोस्तों इस बगल में अर्थिंग के लिए दिया गया एक टर्मिनल और इसके नीचे यह दिया गया है इसका यह serial number लिखा गया है जैसा कि सभी आउजा कंपनी वाले अपने सभी amplifier हों लिखते हैं जिसका देखिए और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि जितने भी कि यह भी है series का amplifier है आप जाके उसके serial number के सामने true sound private limited लिख कराता है जैसा कि आप देख पा रहे है true sound private limited लिए दोस्तों इसका हम serial number आपको दिखाने को सिज़ करेंगे इसका serial number है one two double line four नहीं दिख पाया अब देखिए दोस्तों यह मेडी इंडिया है यह दिल्ली का company है दोस्तों दोस्तों यह रहा है सिका power plug 12 ampere का heavy plug है दोस्तों यह heavy machine है है तो heavy plug भी रहता है इस में देख लेजिए 12 ampere का है दोस्तों बहुत heavy है दोस्तों यह fan दिया गया है PCC siree में बड़ा side में दोस्तों यह रहा balance input input लाईन इन ऑर इसके नीचे लाइन अउट हो गया आपके सब्सक्रास्ट अविकी यह देखिया माइक काँतर हो गया और आक्स 100 В 2 Isis 502 व्ड्व नोग्या दोस्तों यह घ्जून गया है इसमे ऑपसी अख वाले ही वालउम से यह भी चलता है दोस्तों और पीछे साइड में बड़े बड़े चार दोस्तों इसके पीछे चार घोड़ा भी लगा हुआ है जैसे कि आप एंप्लिफायर खड़े करके भी रख सकते हैं अब दोस्तों देखिए यह इसका जो अंदर के साइड कवर था वही कवर है दोस्तों दोस्तों अब देख लेते हैं इस अंप्लिफायर का प्राइस कितना है अब सब कुछ तो हमने बता दिया दोस्तों आईए अब इसका प्राइस बता देते हैं और इसका डिटेल देख लेते हैं दोस्तों इस अंप्लिफायर के बारे में थोड़ा सा और जानकारी देख लेत इसका मैक्सिमम वाट 1650 वाट है दोस्तो आप इस पर 2000 वाट तक का लोड देकर बड़े अराम से चला सकती है इस अम्प्लिफायर में कोई प्राब्लम नहीं होने वाला है दोस्तो इस अम्प्लिफायर का वेट 49 kg है काफी है इस अम्प्लिफायर का UBA सिरीज का सबसे तगड़ इस अम्प्लिफायर है दोस्तो इस अम्प्लिफायर में कोई हारन का कनेक्शन नहीं दिया गया है दोस्तो इस अम्प्लिफायर का टेस्टिंग का वीडियो आपके भी जल्दी लेकर आएंगे अप्रोब के साथ दिखाएंगे 2000 वाट लोड देकर इस पर चला कर तो चलिए दोस्तों चलते हैं अगले वीडियों फिर मिलेंगे तब तक क्लिए नमस्कार